गाइस आज हम लोग बनाने वाले हैं सबसे इजी तरीका से एकदम थोड़ा सा अलग सा हम ये अंडा का बिरयानी, ठीक है, इस टाइप का। अभी पहले हम लोग एक कप लेंगे बिरयानी चावल, इसको हम भिगो के इसको रैप करेंगे, ठीक है, अच्छे से रैप करेंगे इसको ऐसे हाथों से, ठीक है, मसल मसल के, थोड़ा जोर से मत करना, इसका स्वाद जो है वो चला जाएगा ज़्यादा प्रेस करने से, थोड़ा थोड़ा नरम हाथों से करना है। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इसको थोड़ा टाइम के लिए कम से कम पंद्रह बीस मिनट के लिए इसको हम लोग भिगो के रखेंगे, क्योंकि जो उसका जो फ्लेवर है वो अच्छे से बन जाए, वो खाने पे भी बढ़िया सा लगे, इसलिए अभी हम लोग क्या करेंगे, जो इंग्रेडिएंट्स है ये देखो, मैंने ये चिप्स की तरह काट लिया है टोमेटो को। प्याज को आप लोग इस तरह से काटना है बिरयानी के लिए, क्योंकि प्याज का जो स्वाद है और भी बढ़ जाए बिरयानी का। यहाँ पे मैंने धनिया को काट के रखा है, थोड़ा सा ये स्लाइस टाइप का मैंने इस मिर्ची को काट के रखा है। अभी हम लोग पहले क्या करेंगे, जो थोड़ा सा हम लोग तवे पे हम लोग ऑयल डालेंगे अपने मात्रा के अनुसार। उसके बाद हम लोग जो प्याज है मैंने काट के रखा है उसको हम लोग थोड़ा सा फ्राई करेंगे, ऑलमोस्ट थोड़ा सा, ज़्यादा लाल नहीं होना चाहिए, ज़्यादा पीला भी नहीं होना चाहिए। उसमें थोड़ा सा हम लोग क्या करेंगे, थोड़ा सा मीडियम फ्लेम में उसको फ्राई करेंगे। अच्छे से फ्राई करना है, उतना भी नहीं करना है, बाद में हम लोग इसको निकाल के रखना है, ठीक है। आप लोग देखते जाइए लास्ट तक मैं कैसे बनाता हूँ, आप लोग इजीली सीख पाओगे जो बिरयानी घर पे आप लोग कैसे बनाते हो। इस तरह से आप लोग को बनाना है। बाद में हम लोग इसको एक प्लेट में निकाल देंगे अच्छे से, आप लोग अच्छे से निकाल लीजिए। बाद में हम लोग एक कंटेनर पे हम लोग थोड़ा सा एक लीटर समथिंग पानी लेंगे, उसमें हम लोग काली जीरा कुछ भी हो या जीरा पाउडर, जीरा जो होता है ना वो ही डाल देंगे। यह मैंने डाला है, ये देखो लहसुन, सॉरी ये इलायची है और दालचीनी डाल दिया है, मिस्टेकली बोल दिया था। अभी इसमें हम लोग जो बिरयानी का जो चावल जो मैंने भिगा के रखा है वो हम लोग डालेंगे इसमें। मैं हाथों से डाल रहा हूँ इसलिए मेरे को अच्छा लगता है इसलिए डाल रहा हूँ, आप लोग चम्मच से डाल सकते हो, आप लोग का मर्जी, ठीक है। अभी इसमें हम लोग कुछ नहीं डालेंगे, थोड़ा सा इसमें हम लोग ये जीरा, काली जीरा सब कुछ मिला कर डाल देंगे, थोड़ा सा दालचीनी। उसके बाद हम लोग जो मैंने प्याज को अभी फ्राई करना है मीडियम फ्लेम में, ठीक है। आग जो फ्लेम है आग का उसको मीडियम ही रखना है आप लोग को। बाद में हम लोग इसमें जो टोमेटो है मैंने छोटे छोटे आकार में काटा है उसको मैं यहाँ पे डाल दूंगा। इसको फ्राई करेंगे हम लोग अच्छे से। उसके बाद हम लोग अच्छे से फ्राई करने जाना है, ऐसे ही फ्राई करना है आप लोग को। घर पे आप लोग अच्छे से बिरयानी का स्वाद ले सकते हो एकदम इजीली। अभी इसमें हम लोग थोड़ा सा हल्दी पाउडर यूज करेंगे, थोड़ा सा मिर्च पाउडर और इसमें थोड़ा सा हम लोग और जीरा पाउडर डालेंगे, जैसे हम लोग का जो बिरयानी है वो बेहतरीन हो जाए और खाने पे भी बढ़िया सा लगे। इस तरह से आप लोग को बनाते जाना है। ये सबसे इजी तरीका है बिरयानी बनाने का। घर पे आप लोग कोई बाहर से रेस्टोरेंट से वगैरह लाना नहीं पड़ेगा, घर पे इजीली बना सकते हो। मैंने स्लाइस की तरह जो मैंने मिर्ची को काटा है उसको भी ऐड कर दिया है इसमें। थोड़ा सा हम ताज़ा धनिया जो है वो भी ऐड करेंगे इसमें, ठीक है। मैं एकदम इजीली बताते जा रहा हूँ आप लोग को, देखते रहिएगा आप लोग, ठीक है। अभी इसमें हम लोग क्या करेंगे, थोड़ा सा ये देखो यहाँ पे पानी जो है थोड़ा सा यूज करेंगे, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा हाफ कप समथिंग, क्योंकि अच्छे से इसका फ्राई हो जाए। उसके बाद हम लोग जो बिरयानी चावल जो है, जो हम लोग ने थोड़ा सा बॉयल किया था, फ्राई किया था, उसको निकाल के आप लोग यहाँ पे ऐसे दे देंगे ऊपर से। ऐसे अच्छे से देने के बाद हम लोग क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा हरा धनिया जो है वो डाल देंगे स्वाद के लिए। मैंने नमक का ऐड कर दिया था, मैंने बोला नहीं आप लोग को पहले, सॉरी उस बात के लिए बुरा मत मानना आप लोग। यहाँ पे मैंने ये जो अंडा का जो ये पीला है वो अलग से दे रहा हूँ, देखो कितना इसका जो वाइटनर है उसको अलग से दे रहा हूँ, दो टाइप से दे रहा हूँ मैं। एकदम कितना बेहतरीन लग रहा है देख लिए, खाने पे भी उतना स्वाद आने वाला है। आप लोग जो मैंने प्याज को पहले बॉईल किया था, मैंने फ्राई किया था, वो ऊपर से ऐसे दीजिए, क्योंकि इसका जो डिजाइन है और स्वाद जो है वो बढ़िया सा हो जाए, ठीक है। मैं अलग से उसको बॉईल कर सके आप लोग को बना कर दे सकता है। ये देखो बढ़िया सा बढ़िया रेडी हो चुका है।
एकदम से आप लोग खा सकते हो घर पे इसको इजीली बना के खुद खाइए घर पे। एकदम इजी प्रोसेस है बनाने का, बिरयानी बनाने का। और सपोर्टिंग आप लोग का देख के ही वीडियो बनाता हूँ। Thank you so much इतना सपोर्टिंग करने के लिए मुझे। और आप लोग का सैल्यूट सब लोग को, और भी सपोर्ट कीजिए मुझे। Thank you so much मेरे वीडियो को देखने के लिए।